नमस्कार, आपका बर्थ डिटेल मिला तेरह सितंबर 1955, चार बजकर पंद्रह मिनट सुबह आपका जन्म हुआ। शुरुआत करते हैं आपके लगन से। कर्क लगन है और कर्क राशि है, यानी लगन में ही चंद्रमा बैठे हैं। लगन और राशि दोनों के मालिक चंद्रमा और बहुत ही शुभ प्रभाव में है, क्योंकि यहाँ चंद्रमा लग्नेश होके लगन में जब बैठे चर राशि में, राशि का मालिक भी वही हो, तो ये आयु के लिए एक अच्छा इंडिकेशन होता है। लग्नेश का लगन में बैठना मजबूत स्थिति मानी जाती है। साथ ही साथ भाग्य स्थान का मालिक बृहस्पति भी उसी राशि में उच्चस्थ स्थिति में बैठा हुआ है, यानी इसको आप भाग्यशाली योग कह सकते हैं। लग्नेश नवमेश नवम लगन में बैठे हुए हैं, ये बहुत सुंदर स्थिति। गुरु चंद्रमा का योग जब लगन में बने तो इसे गजकेसरी योग ना समझें, ये गुरु चंद्र का एक योग है और बहुत शुभत्व स्थिति में है। ऐसा व्यक्ति ध्यानी, दानी, धार्मिक और सत्यवादी होता है, यानी इन तीन राह को पकड़ के जीवन में चलता है। मैंने बहुत हॉरोस्कोप में इसको देखा है। लगन के अलावा चौथे घर में उच्चस्थ शनि बैठा हुआ है। अगर आपका उच्च का बृहस्पति हंस नामक महापुरुष योग बनाता है तो उच्च का शनि शश नामक महापुरुष योग बनाता है। ये दोनों ही स्थिति सामाजिक उत्थान के लिए बेहतर है, यानी व्यक्ति की समाज में इज्जत, नाम होना, उसको जीवन में अच्छे भवन सुख साधन का भोग मिलना, सामाजिक स्थिति के लिए बढ़िया, व्यवसायिक स्थिति के लिए बढ़िया। थोड़ा बहुत व्यक्ति का जो रुझान है वो राजनीतिक स्तर में भी होता है, यानी कुछ ऐसे लोगों से भी उसके अच्छे संपर्क होते हैं जिनकी समाज में राजनीति में अच्छी पैठ होती है, तो वो स्थिति भी बहुत अच्छी है। लेकिन अगर शनि अष्टमेश होके चौथे घर में बैठ जाए तो, और साथ ही साथ लगन के ऊपर उसकी दृष्टि भी है, तो ये स्थिति व्यक्ति को जीवन में जहाँ पर व्यक्ति पैदा होता है उस जन्म स्थान से उठाकर किसी दूसरे जन्म स्थान पर ले जाने में सक्षम होती है। यानी ऐसा भी कह सकते हैं जीवन में व्यक्ति ट्रैवलिंग्स करेगा, काफ़ी यात्राएं उसके जीवन में रहेंगी, स्थान परिवर्तन भी रहेंगे, प्रॉपर्टीज़ भी वो अपने बल पर जीवन में खरीदेगा। बात करेंगे बुध की। बुध उच्चस्थ स्थिति में है, तीसरे घर में उच्च का बुध, स्वग्रही बुध, मूल त्रिकोण राशि का बुध जब तीसरे घर में हो तो ये तीसरा घर है। थर्ड हाउस साहस के लिए जाना जाता है। साहस और सहजता का गुण लेते हुए व्यक्ति अपने जीवन में स्टेप बाय स्टेप तरक्की करता है और वो इस प्रकार की इमारत अपने जीवन में खड़ी कर लेता है जिसको कहते हैं बेस मजबूत होना। क्योंकि सहजता का गुण हर किसी को प्राप्त नहीं होता, वो स्थिति यहाँ बहुत बेहतर है। मित्र बनाने में व्यक्ति अच्छा होता है, अपने स्वभाव के कारण लोगों के बीच में अच्छी उठबैठ बनाता है।
आपका जो जन्म हुआ, जन्म के कुछ दिन बाद ही आपको बुध की महादशा मिली। तो शनि की महादशा में आपका जन्म हुआ, बुध की दशा फिर मिल गई। दोनों ही ग्रह दूर स्थान से संपर्क, यात्राएँ, ट्रैवलिंग्स या जन्म स्थान से दूर स्थिति को जाने के लिए दर्शा रहे हैं। बात करेंगे तीसरे घर, दूसरे घर में बैठे मंगल, सूर्य और शुक्र। सूर्य धन भाव का मालिक होकर धन भाव में, साथ में है योग कारक मंगल और साथ में है लाभेश चतुर्थेश शुक्र। अगर मैं राजयोग की बात करूं तो यह बहुत सुंदर राजयोग है। कुटुंब से सहयोग दिलाता है, कुटुंब से धन दिलाता है, कुटुंब वालों का सहयोग दिला देता है। पैसे के लिए अच्छा, वाणी के लिए अच्छा, बुद्धि के लिए अच्छा, प्रोफेशनल लाइफ के लिए अच्छा, लाभ के लिए बहुत अच्छे संकेत हैं। ये बहुत सुंदर राजयोग बनता है, लेकिन आंखों से संबंधित रोगों के लिए ठीक नहीं। आंखों को बहुत हद तक कमज़ोर करने में या आंखों से संबंधित कोई बड़ी बीमारी देने में सक्षम हो सकता है। साथ ही साथ जब मंगल सूर्य के साथ एक शुक्र ग्रह बैठा हो शत्रु राशि में, तो ये वैवाहिक जीवन के लिए कोई ज़्यादा अच्छा शुभ संकेत नहीं माना जाता है। राहु केतु पंचम में और यहाँ बैठे हैं, यानी राहु पंचम भाव में वृश्चिक राशि में मंगल से दृष्ट है राशि के मालिक से, यानी राहु अपनी दशा में अचानक से फल देने में सक्षम है, अचानक से धन देने में सक्षम है। क्योंकि केतु भी यहाँ शुक्र की राशि में है, केतु भी धन योग में। कुछ लोग आपकी कुंडली को देखकर कहेंगे कि आपको कालसर्प योग है, या कोई कहेगा कालसर्प दोष है, क्योंकि इसको योग भी कहते हैं लोग बाग, दोष भी कहते हैं। लेकिन समझ से बाहर है कि अगर दोष है तो योग क्यों है और योग है तो दोष क्यों है, क्योंकि ये शास्त्र में तो उल्लेखित है नहीं। अगर आप किसी भी क्लासिकल बुक्स को उठा के देखेंगे तो वहाँ इसका कोई उल्लेख नहीं होगा। कलयुग में पैसा कमाने का एक बहुत बढ़िया तरीका है, वो है कालसर्प। तो मैं इसको कोई तवज्जो नहीं देता। दशा पे बात करते हैं कि आपको दशाएं क्या चल रही हैं। देखिए, दशा के बिना कोई प्रारूप नहीं। इससे पहले आपको चंद्रमा की दशा गई। कब से थी चंद्रमा की दशा? 2010 से। 10 साल के लिए चंद्रमा की दशा आपके जीवन में आई, 2010 से 2020 तक गई। चंद्रमा लग्नेश होकर लगन में है, उच्चस्थ बृहस्पति के साथ है भाग्य, यानी चंद्रमा की दशा में बल था आपको जीवन में तरक्की देना, सुख साधन देना, साथ ही साथ थोड़े बहुत रोग देना, क्योंकि बृहस्पति यहाँ षष्ठेश भी है। चंद्रमा यहाँ देखिए छठे घर का मालिक हुआ है, नीच का होके बैठा हुआ है, यानी थोड़े बहुत मानसिक तनाव या थोड़े बहुत शारीरिक कष्ट देना, लेकिन फाइनली स्थिति बेहतर रहना, क्योंकि दशमांश में चंद्रमा नवम भाव में भाग्य स्थान में पड़ा हुआ है, उच्चस्थ मंगल से दृष्ट है, यानी यात्राएं, छोटी मोटी यात्राएं, दूर के लोगों से जुड़कर आपको फायदा होना। अब बात करते हैं जनवरी 2020 से जब आपको मंगल की महादशा शुरू हुई।
मंगल योग कारक। योग कारक का मतलब होता है एक अकेला ग्रह जो आपको केंद्र और त्रिकोण दोनों के फल दे दे, यानी पंचम भाव संतान से सहयोग दिलाने वाला भाव, पंचम भाव बुद्धि का, कर्म भाव प्रोफेशनल लाइफ, बोलचाल की भाषा से पैसा कमाना, यानी शारीरिक श्रम नहीं, बोलचाल से ही काम हो गया, लोगों के बीच में बैठ गए, अपनी बात रख दी, उस बात से ही आपका काम हो गया। मंगल की दशा में आपको इस प्रकार से पैसा मिलेगा, क्योंकि साथ में चतुर्थेश है और मंगल खुद प्रॉपर्टी का कारक होता है। ऐसे में व्यक्ति प्रॉपर्टी के कार्यों से लाभ प्राप्त करता है। कमीशन से, दलाली से, जमीन की लेवा बेची से, फ्लैट मकान की लेवा बेची से आप जीवन में पैसा कमाएंगे। चतुर्थांश कुंडली जो प्रॉपर्टी के लिए भी जानी जाती है, वहाँ आप देख सकते हैं कि चतुर्थांश में जो है मंगल एकादश भाव में लग्नेश होके बैठा है। तो ये बहुत सुंदर स्थिति यहाँ बनी हुई है कि मंगल की दशा में आपका एक सवाल भी था कि प्रॉपर्टी से कोई लाभ, निश्चित है प्रॉपर्टी से बहुत अच्छा लाभ। यहाँ शारीरिक श्रम से ज़्यादा आप अपनी योजनाओं पर ध्यान दीजिए, बैठे बिठाए काम करिए, लोगों के बीच संपर्क साधिए, आपकी बात से ही काम हो जाएगा। तो वो सुंदर योग यहाँ बन रहा है, क्योंकि मंगल धनेश सूर्य और लाभेश शुक्र के साथ भी हैं, इसलिए आपको उन चीज़ों से लाभ मिलेगा। सात वर्ष के लिए मंगल की महादशा है, यानी 2026 के अंत तक आपको ये दशा चलेगी। ईश्वर कृपा से मंगल आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। अब नवांश में मंगल अष्टम भाव में केतु, राहु केतु एक्सेस में, यदि आपकी वाइफ अभी है तो ये सात वर्ष आपकी वाइफ के लिए कठिन है। इसको ये भी कह सकते हैं पत्नी के स्वास्थ्य के लिए ये स्थिति अच्छी नहीं है। इसलिए जब तक मंगल की दशा चले, आप भी और आपकी पत्नी भी दोनों हनुमान जी की पूजा करें। दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, तो दोनों को ही उससे लाभ मिलेगा। कर्मांश कुंडली में देखिए मंगल उच्चस्थ होकर तीसरे घर में आ रहा है। तीसरा घर शॉर्ट जर्नीज, यात्राएं, यानी हो सकता है फिर से दूर के लोगों से संपर्क साधकर आप अपने जीवन में तरक्की करें। मैंने एक चीज़ और देखी थी, बुध की दशा तो आपकी थी ही जो आपको सत्रह साल चली, उसके बाद केतु और शुक्र ने भी इस कुंडली में ये दिखाया है कि आप ज़रूर, मैंने कुछ लोग ऐसे भी देखे हैं उन्होंने कहा कि जी मैं जिस स्थान पे पैदा हुआ वहाँ से दूर गया, दूर जाके मैंने तरक्की करी और इवन मुझे विदेश जाने के भी मौके मिले, मैंने विदेश में भी जाकर पैसा कमाया, वहाँ से फिर मैं वापस आ गया, या विदेश के लोगों से जुड़कर पैसा कमाया, क्योंकि सोर्स ऑफ इनकम तो दिख रही है। ऐसे लोग अगर जीवन में अच्छा पैसा कमाए होंगे तो ज़रूर बाहर के लोगों से जुड़कर ही कमाया होगा। वो कॉम्बिनेशंस इसके अंदर मौजूद है। और ओवरऑल देखें तो मंगल की दशा आपके लिए बेहतर, हेल्थ को लेकर कोई बड़ा इशू मुझे नज़र नहीं आता। सिर्फ एकमात्र मैंने आपको हनुमान जी की पूजा बताई, वो आप कर सकते हैं। साथ ही साथ पुखराज रतन धारण कीजिए तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, हेल्थ के लिए भी अच्छा रहेगा।
और प्रोफेशनल लाइफ के लिए, पैसे के लिए अच्छा रहेगा। सोर्स ऑफ इनकम को बढ़ाने के लिए ये एक अच्छी स्थिति है, यानी फ्यूचर में फाइनेंस के बारे में पूछा, मेरे हिसाब से ठीक है। हेल्थ कोई बड़ी प्रॉब्लम इशू नज़र नहीं आते हैं। आयु को लेकर आप बिल्कुल भी चिंता ना करिएगा, प्रॉपर्टी से आपको फ़ायदा होगा। कर्ज कब पूरे होंगे? देखिए, सहूलियत के हिसाब से कर्ज लिया, कार्य विशेष के लिए कर्ज लिया, अपने बिजनेस को चलाने के लिए कर्ज लिया, वो एक अलग कर्ज है। लेकिन अगर मंगल की दशा में मैं कहूँ, मैं ईश्वर कृपा से आप आज भी अपने सक्षम हैं इतने कि आप कर्ज को उतार सकते हैं, और मंगल की पूरी दशा में तो आप कर्जदार रहेंगे ही नहीं, ये बिल्कुल पक्की बात है। तो आने वाली समय, आने वाली दशाओं के हिसाब से सब कुछ ठीक है। हनुमान जी की पूजा कीजिए, अच्छा सा श्रीलंकन पुखराज आप धारण कीजिए सीधे हाथ की तर्जनी उंगली में। आपको चाहिए तो आप मुझसे भी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था आपकी हॉरोस्कोप का एनालिसिस। बहुत अच्छा चार्ट मुझे ये लगा। प्लेनेट की स्थिति अच्छी अच्छी, प्रोफेशनल जीवन में तरक्की करी है आपने, लेकिन संघर्ष बहुत रहा है आपकी लाइफ में। बिना संघर्ष के यहाँ अचीवमेंट नहीं हुआ है, लेकिन हाँ आपकी इमारतें बुलंद हैं, आपने जीवन में अच्छी तरक्की करके अच्छा लाभ प्राप्त किया है। तो ये था आपकी हॉरोस्कोप का एनालिसिस। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा बस, उम्र के हिसाब से छोटे मोटे रोग मिल जाएंगे। और पूजा के लिए बस सिर्फ एक ही पूजा और एक रत्न मैंने आपको बताया। नमस्कार।